दोस्तों, दही फुल्की गर्मियों में खाने के मज़े ही कुछ और होते हैं। ठंडी ठंडी दही के अंदर नरम नरम फुल्कियाँ बेहद स्वादिष्ट लगती हैं। आप ये recipe ट्राई करते हैं तो आपको यकीनन ये बेहद पसंद आने वाली है। लीजिए तैयार है गर्मियों में ठंडी ठंडी दही फुल्की सर्व करने के लिए। हेलो दोस्तों, मेरा नाम है उमा रावत और स्वागत है आपका foodzlife में। दही फुल्की बनाने के लिए हम एक कप बेसन लेंगे, एक बड़े बोल में इसे शिफ्ट कर लेंगे। अब इसमें स्वाद के अनुसार नमक ऐड करेंगे या फिर आधा छोटा चम्मच। दो से तीन बारीक कटी हुई हरी मिर्च ऐड करेंगे और एक से डेढ़ इंच का अदरक का टुकड़ा बारीक कटा हुआ ऐड करेंगे। इन दोनों चीज़ों से बहुत ही अच्छा फ्लेवर आता है। इसे मिक्स कर लेंगे और अब हम इसमें थोड़ा थोड़ा पानी ऐड करते हुए एक लम्स फ्री बैटर बनाएंगे, थिक बैटर बनाएंगे, जैसा कि आप दही भल्लों के लिए बनाते हैं ना, सेम वैसा ही। इस बैटर को हम तब तक फेंटेंगे जब तक कि इसका कलर चेंज ना हो जाए और ये वजन में हल्की ना हो जाए। तो यहाँ पर देख सकते हैं आप, हमने इसे सेम दिशा में फेंटा है। इसे फेंटने में सिर्फ पाँच मिनट लगता है। तो यहाँ पर ये बैटर तैयार है, इसका कलर चेंज हो चुका है और ये वजन में हल्का भी हो गया है। अब हम चेक करेंगे कि बैटर रेडी है या नहीं। तो इस तरीके की एक ड्रॉप डाल के देखें, अगर पानी में ये ड्रॉप तैर रही है तो समझ जाइए कि आपका बैटर बिल्कुल परफेक्ट रेडी हुआ है। और अब एक चीज़ और ऐड करेंगे बेसन में, दो पिंच के करीब हींग ऐड कर लेंगे, इससे डाइजेशन दुरुस्त रहता है और मिक्स कर लेंगे। फुल्की फ्राई करने के पहले एक तैयारी और कर लेनी होगी। हम एक पानी का बोल तैयार करेंगे जो कि गुनगुने पानी का बोल होना चाहिए। तो पानी थोड़ा गर्म कर लेंगे, इसके अंदर आप थोड़ा सा नमक भी ऐड करें और चाहे तो हींग भी ऐड कर सकते हैं। जैसे ही पानी थोड़ा गर्म हो जाएगा हम गैस की आंच को बंद कर देंगे। और अब हम फुल्की फ्राई करने के लिए तेल गर्म करेंगे। तो यहाँ पर हमने वेजिटेबल ऑयल लिया है और इसे अच्छे गर्म होने देंगे। और बैटर छूने से पहले हाथ को थोड़ा गीला कर ले, उसके बाद फुल्की के लिए आप इसमें से बैटर निकालें। इससे होगा क्या, आपके हाथ में बैटर चिपकेगा नहीं और आसानी से तेल में आपके हाथों से निकल जाएगा इस तरीके से। इसी तरीके से हम सारी फुल्कियाँ रेडी कर लेंगे। आंच को मीडियम रखेंगे इस टाइम। जैसे ही फुल्की का कलर हल्का चेंज होने लग जाएगा वैसे ही हम आँच को थोड़ा बढ़ा देंगे और फिर तेज़ आंच पे इन्हें गोल्डन ब्राउन होने तक सेक लेंगे। इन्हें कम आंच पे शुरुआत में सेकेंगे ताकि ये अंदर तक पक जाए, कच्ची ना रहें। दोस्तों, ये दही फुल्के तो खाने में बहुत ही ज़्यादा टेस्टी लगती हैं, लेकिन अगर आप dahi bhalle बनाने और खाने के शौकीन हैं तो हमें बस एक कमेंट कीजिएगा, हम आपको उसके भी लिंक प्रोवाइड कर देंगे। बहुत ही परफेक्ट recipe थी वो भी आप देख सकते हैं। तो यहाँ पर फुल्कियों का कलर हो चुका है चेंज, गोल्डन हो चुका है, इन्हें बाहर निकाल लेंगे। और अब ये बेसन की फुल्कियाँ हम डायरेक्ट उसी पानी के अंदर ऐड करेंगे जो हमने नमक और पानी का घोल तैयार किया था। इस तरीके से हमने डायरेक्ट तेल से निकाल कर इसके अंदर डाल देनी है ताकि ये फुल्कियाँ अंदर तक सॉफ्ट और नरम हो सके। इसे हम लगभग चार से पाँच मिनट तक इसी पानी के अंदर सोक करेंगे। पानी ध्यान रहे कि गुनगुना होना चाहिए। अगर ज़्यादा गर्म हुआ पानी तो दो से तीन मिनट में फुल्कियाँ रेडी हो जाती हैं, बट पानी थोड़ा कोसा रखिएगा। और अब दही तैयार कर लेते हैं। यह है घर का जमाया हुआ दही।
तो इसे कैसे बनाना है इसकी रेसिपी भी है हमारे पास, अगर आप बोलेंगे तो हम इसका लिंक प्रोवाइड करेंगे। इसे हम बड़े से छन्नी में छान लेंगे ताकि एक अच्छा सा टेक्सचर मिल सके दही का। आप इसे ब्लेंड भी कर सकते हैं, लेकिन ऐसे छन्नी से छानने से बहुत ही अच्छा फाइन टेक्सचर मिलता है। इसके अंदर हमने थोड़ा सा दही का पानी भी ऐड किया है ताकि एक फ्लोइंग कंसिस्टेंसी मिल सके। इधर हमारी फुल्कियाँ भी रेडी हो चुकी हैं, अपने साइज़ के जस्ट डबल हो चुकी हैं। हमने इन्हें तीन से चार मिनट ही सोक किया है। यदि आप इन्हें ज़्यादा देर सोक करेंगे, थोड़ी देर और सोक करेंगे तो और अच्छे रिजल्ट मिलेंगे। तो इन्हें हम थोड़ा सा स्क्वीज़ करेंगे, बहुत ज़्यादा स्क्वीज़ नहीं कीजिएगा वरना ये खुल जाएंगी, बिखर जाएंगी। तो इन्हें हल्का सा स्क्वीज़ करके हम इनके लिए प्लेटर तैयार करेंगे। तो इन्हें जिस भी चीज़ में आपने सर्व करना हो उसके अंदर इन्हें सेट कर दीजिए इस तरीके से, और फिर एक लेयर दही की, उसके बाद अगेन थोड़ी सी फुल्कियाँ, इस तरीके से आपने इन्हें असेंबल कर लेना है। दोस्तों, दही फुल्की गर्मियों में खाने के मज़े ही कुछ और होते हैं। ठंडी ठंडी दही के अंदर नरम नरम फुल्कियाँ बेहद स्वादिष्ट लगती हैं। यदि आप ये रेसिपी ट्राई करते हैं तो आपको यकीनन ये बेहद पसंद आने वाली है। खजूर या फिर Imli ki chutney से इसे गार्निश करेंगे। साथ ही साथ इसके अंदर हम Hari chutney भी ऐड करेंगे। ये दोनों चटनियों का कॉम्बिनेशन dahi phulki के साथ बहुत ही ज़्यादा अमेजिंग लगता है। तो ये सारी चटनियों की रेसिपीज़ भी हमारे चैनल पे हैं, अगर आप इंटरेस्टेड हैं तो आप बस एक कमेंट कीजिएगा, हम आपको लिंक प्रोवाइड करेंगे। और अब ऊपर से हम भुना हुआ जीरा, थोड़ी लाल मिर्च और काला नमक ऐड करेंगे एंड then ठंडा ठंडा इसे सर्व करेंगे। लीजिए तैयार है गर्मियों में ठंडी ठंडी dahi fulki सर्व करने के लिए। अगर रेसिपी अच्छी लगी है तो वीडियो को एक लाइक ज़रूर दीजिएगा, दोस्तों के साथ शेयर कीजिएगा ज़्यादा से ज़्यादा। मिलेंगे नेक्स्ट वीडियो में, till then bye and take care, thank you for watching, have a great day.